मौसमी सिन्हा हैं तो सासाराम की रहने वाली, पर इन दिनों सरकार में टीचर हैं और एक स्कूल में बच्चों को पढ़ाती हैं। पति से अलग अपने मायके में रहती हैं क्योंकि इनकी पति से इनको नहीं बनती। शादी के बाद से ही पति की प्रताड़ना से तंग आकर मौसमी सिन्हा ने ससुराल से नाता तोड़ लिया और पिछले तीन महीने से मायका सासाराम के गोरक्षनी में रहती हैं। पति पत्नी में विवाद होना आम बात है, पर जब पति पत्नी के विवाद गहरा जाए तो परिवार टूटने के कगार पर पहुंच जाता है। कमोवेश ऐसा ही मामला मौसमी सिन्हा के साथ है। मौसमी ने पहले बहुत कोशिश की कि उनका परिवार बच जाए, पर जब पति इसके लिए तैयार नहीं हुए तो मौसमी ने पति से अलग रहने की कोशिश की, पर पति को यह भी मंजूर नहीं था। लिहाजा पति पत्नी के बीच जब खटास चरम पर आ गई तो मौसमी ने ससुराल को छोड़ दिया और पति से अलग अपने मायके आ गई। पति से अलग होने के लिए तलाक की अर्जी भी कोर्ट में डाल दी। मौसमी की इस कार्रवाई से पति नाराज हो गए और उन्होंने सार्वजनिक तौर पर अपनी पत्नी के साथ वो कर दिया जिसकी कल्पना कभी मौसमी ने नहीं की थी। दरअसल कैमूर के चैनपुर प्रखंड क्षेत्र के न्यू प्राथमिक विद्यालय भुआलपुर में कार्यरत मौसमी के साथ विद्यालय में ही पति अभद्रता की सीमा लांघ गए और स्कूल के बच्चों और सहयोगी शिक्षकों के सामने मौसमी की पिटाई कर दी। घटना नौ बजे दिन की है। मौसमी प्रतिदिन की तरह न्यू प्राथमिक विद्यालय भुआलपुर में शिक्षण कार्य कर रही थी, तभी उनके पति गंगापुर निवासी अमरेंद्र कुमार विद्यालय पहुंच गए और सभी के सामने मौसमी के साथ गाली गलौज करने लगे। जब मौसमी ने ऐसा करने से मना किया तो पति ने मौसमी की पिटाई कर दी। मौसमी खुद को संयमित करती रही, पर पति को गुस्सा इतना था कि उन्होंने मौसमी के साथ बदतमीजी की सारी हदें पार कर दी। इस दौरान पति ने मौसमी को जान से मारने की धमकी भी दी। मौसमी हाथ जोड़ती रही, पर अमरेंद्र पर तो भूत सवार था। मौसमी की पिटाई के बाद पति स्कूल से निकल गया। मौसमी ने बताया कि शादी के बाद से ही पति के द्वारा लगातार शारीरिक और मानसिक उत्पीड़न किया जाता रहा है। इससे आजिज होकर ही उन्होंने न्यायालय में तलाक के लिए अर्जी दे दी।
मौसमी ने बताया कि पति ने कई बार विद्यालय आने जाने के दौरान रास्ते में भी उनके साथ मारपीट और दुर्व्यवहार किया था। घटना के बाद मौसमी ने थाना का शरण लिया और चैनपुर थाने में पति के इस दुर्व्यवहार के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है।
मेरे पति के नौ बजे के करीब विद्यालय पहुँचे और मैं शिक्षण कार्य कर रही थी। उन्होंने मुझे मारा पीटा, मेरे साथ दुर्व्यवहार किया। मैं मुझे जान से मारने की धमकी दी और ये हमेशा घर पर भी ये करते रहते हैं। इससे तंग आकर मैं न्यायालय में तलाक की अर्जी भी दी हूँ और वो हर समय जब मैं विद्यालय आती हूँ तो कई बार मेरे साथ दुर्व्यवहार की घटना कर चुके हैं।
बहरहाल, शादी के बाद मौसमी ने अपने परिवार को लेकर कई सपने देखे थे और संजोए थे, पर पति के अत्याचार से तंग आकर मौसमी कहती है कि भगवान ऐसा पति किसी को मत देना। खुलासा के लिए कैमूर से मुकुल जायसवाल की ये खास रिपोर्ट।